डिंपल यादव को मैनपुरी से प्रत्याशी घोषित किए जाने के बाद अब भारतीय जनता पार्टी लगातार सपा पर निशाना साध रही है। हमारे साथ में इस समय सपा नेता पूर्व एमएलसी Udaiveer Singh जी हैं। उदयवीर जी, जिस तरह से भूपेंद्र चौधरी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया, एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि परिवारवाद ही सपा का असली समाजवाद है। पहले आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव को उतारा और अब मैनपुरी से डिंपल यादव को।
भारतीय जनता पार्टी, samajwadi party, कांग्रेस पार्टी, जो भी पार्टियां हैं वो अपने कार्यकर्ता नेताओं की सलाह मशवरा से निर्णय लेती हैं। भारतीय जनता पार्टी डिंपल जी के घोषित होने के बाद से हताश, निराश और फ्रस्ट्रेट है। समझ नहीं पा रहे करें क्या, कहें क्या। केशव मौर्य कहते हैं कि भाई के लिए अखिलेश जी नहीं गए, पत्नी को लड़ा दिया। कोई कहता है परिवारवाद है, पता नहीं तय, कोई कहता है किसी कार्यकर्ता को नहीं लड़ाया। अरे भाई, samajwadi party ने जो नेता बनाए एसपी सिंह बघेल जैसे, जो अपने कार्यकर्ता, उनको तो आप अपने सर पे बिठाए घूमते हैं। तो samajwadi party ने जनता की भावना और मांग और डिमांड के हिसाब से अपना उम्मीदवार चयन किया है। उस पर सवाल उठाने का हक samajwadi party के लोगों को है। भारतीय जनता पार्टी samajwadi party को उम्मीदवार तय करना चाहती है। अगर कोई आदमी हमारी उम्मीदवार से, हमारे उम्मीदवार के चयन से नाराज़ होगा, कोई शिकायत होगी किसी को, तो वो कहेगा। क्या कोई आपको एक आदमी मिला? भूपेंद्र चौधरी, स्वामी प्रसाद, केशव मौर्य, ब्रजेश पाठक, योगी आदित्यनाथ, क्या हम इनको संतुष्ट करने के लिए उम्मीदवार देंगे? क्या ये हमारे अच्छे उम्मीदवार की तारीफ करेंगे? ये फ्रस्ट्रेट लोग हैं, अपना उम्मीदवार तय नहीं कर पा रहे, जबकि इनको मालूम है कि चुनाव आयोग कब तारीख तय करेगा, कौन सी सीट एक दिन में खाली घोषित होगी, कौन सी एक हफ्ते में होगी, कौन सी दो महीने में होगी, फिर भी अपना निर्णय ले नहीं पा रहे और हम पे सवाल करते हैं।
देखिए, प्रदेश अध्यक्ष ने एक चीज़ ये भी कही कि परिवारवाद ही सपा का इतिहास था, वर्तमान है और भविष्य भी रहेगा।
अब प्रदेश अध्यक्ष तो मैंने बता दिया कि samajwadi party के किसी निर्णय पे सवाल उठाने का हक samajwadi party के वर्कर को है, बाकी तो जनता तय करेगी।
यानी वर्कर्स की सहमति से ये निर्णय हुआ।
कोई वर्कर आपको कहीं एक शब्द बोलते मिला है तो बताइए। क्या भूपेंद्र चौधरी से सर्टिफिकेट लेना होगा samajwadi party को? उनका काम है क्षेत्र में आग लगाना, लोगों को भड़काना, दंगा भड़काना, शासन का दुरुपयोग करना, भ्रष्टाचार करना। उनको पूछो सड़क में गड्ढे भरे क्यों नहीं भरे गए? जो काम, जिस काम के लिए जनता ने बिठाया है, बजट दिया है खर्च करने के लिए, वो बताए ना बजट कहाँ जा रहा है। गड्ढों का नाम, अपनी जेब का नाम बदल के गड्ढा रख दिया, जेब भर लेते हैं, चिल्लाने लगते हैं गड्ढा भर गया।
ये थे हमारे साथ में Udaiveer Singh जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि samajwadi party जो भी फैसला लेती है वो कार्यकर्ताओं की सहमति से, उनसे राय मशवरा करके लेती है। उन्हें भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।